जब बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए यह कहावत पाकिस्तान के उपर बिल्कुल सटीक बैठती है और वो इसलिए बैठती है क्योंकि कल ही इरान के रेविलूशनरी गाड्स ने पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रात में ताबर तोड़ कई अटाक कर दिये एक पाकिस्तान आपकी मार तो आपने सच कुबूला क्योंकि जब हिंदुस्तान पाकिस्तान आपकी मार तो आपने सच कुबूला क्योंकि जब हिंदुस्तान की ओर से बालकोट एयर स्ट्राइक की गई थी तो सामने से स्टेट्मेंट यह आया था कि महस कुछ कवे मारे गए हैं और कुछ पेड़ ही गिरे हैं कोई बड़ा अटैक नहीं हुआ है कम से कम अपकी बार तो सच कुबूला आपकी बार तो माना कि हाँ इरान की ओर से अटैक हुआ है आप कि हाँ कुछ लोग मारे गए हैं लेकिन किस मूँ से आप बदला लेनी की बात कर रहे हैं किस मूँ से रिटालियेट करने की बात कर रहे हैं क्योंकि कहते हैं कि जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों गर पर पक्त्थर नहीं ये कैसे भूल गया और दूसरा पॉइंट तो ये कि आप तो आतंगी संगठन नहीं थे आपकी वोड से दावा तो यह किया जाता था कि हम आतंग को पनाह नहीं देते हैं ये कैसे हो गया कि पाकिस्तान की बलूचेसान प्रांथ में आतंगी संगठन की मौजूद्गी है ये तो वहाँ गौर करने वाली बात है लेकिन आप इस बात को माने ना माने लेकिन जैश अल अदर इस टेर्रिस आउट्फिट ने अपना एक ऑफिशिल स्टेट्मेंट जो जारी कर दिया है उससे ये बात साफ हो जाती है कि पाकिस्तान आप आतंगवाद को पनाह देते हैं य इराक पर इसलिए अटाक किया क्योंकि इरान में जब जनरल सुन्रे मानिक की डेथ अनिवर्सरी मनाई जा रही थी वहाँ पर जब मजमा लगा हुआ था जो लोई खटा हुए थे उस पर आइस आइस द्वारा अटाक कर दिया गया था और इरान का मानना ये था कि ये अटा कर रहे हैं कि दो जबों पर अटेक किया गया अब समझे इस बात को कि Middle East में पहले ही बहुत ज्यादा गर्मा गर्मी बढ़ गई है Middle East की अगर बात करें तो सबसे पहले यमन का जिकर करेंगे यमन के चाहे हूती विद्रोही हो या फिर गाजा में हमास हो या फिर प्लस्टा Water डर सतानी वह लगा पकिस्तन को अमेरिका हर्म करना है पकिस्तान और हमेशा की quests ङाँ जो है वह अमेरिका के हात हहो की तरफ आगे बढ़ रहा है ये भी एक सवाल है लेकिन इस बीच आपको ये भी बता ये बड़ा जल्चस्प है जल्चस्प ये है कि इस अटैक के ठीक 12 गंटे पहले पाकिस्तान के एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर और इरान के विदेश मंत्री साथ में बैठे थे बाचीत कर रहे थे चाय पर चर्चा हो रही थी और 12 गंटे के अंदर ही पाकिस्तान में एक बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक हो जाती है ये कैसे रिष्टे हैं जब थाली में आप लोग खा रहे हैं उसी थाली में छेद कर रहे हैं और फिर बात वहनुमाई की करते हैं लेकिन पाकिस्ता ने कि जो गलती करी है ये उसे भारी पढ़ने वाली है